श्रेय और निमित्त सुनने में ये शब्द हो सकते हैं कि बहुत उपयोगी ना लगें, क्योंकि सामान्य तौर पर व्यक्ति इन शब्दों को खो चुका है, इन शब्दों की मर्यादा को नहीं समझ पा रहा है। तो आइए हम इस पर थोड़ा सा विचार डालते हैं, ये श्रेय क्या है और निमित्त क्या है। देखिए, हम हमेशा कहते हैं हम परम पवित्र परमात्मा की पवित्र संतानें हैं और हमारा जो परम पिता परमात्मा है उसने हमको भेजा ही इसीलिए है कि हम उसके जो काम हैं उसको इस संसार में करें। और बदले में हमको क्या मिलेगा? तो बदले में हमको मिलेगा श्रेय, चूंकि हमको परमात्मा ने उसका निमित्त बनाया है। निमित्त कैसे बना दिया कि जाओ, जैसे हमारे पिताजी ने हमको कोई काम दिया और बोले कि बेटा इस काम को तुम कर लेना, और आपने उस काम को किया और प्रसन्न किसके ऊपर हो गया? वो जिसका आपने काम किया वो प्रसन्न आपके ऊपर हो गया, जबकि भेजा किसने था? पिताजी ने। पिताजी ने आपको दस रुपए दिए कि बेटा जाओ किसी गरीब आदमी को भोजन करा देना, और आपने गरीब आदमी को भोजन कराया और वो गरीब आदमी आपको दुआ देने लगा। आप उससे कहेंगे ये तो भगवान का काम है, ये तो मेरे पिताजी ने दिया था, लेकिन वो कहेगा नहीं, मेरे लिए तो आप ही भगवान हैं। क्यों? क्योंकि मुझे तो आपने दिया, मैं उसको नहीं जानता हूँ, मैंने उसको नहीं देखा है, मैं आपको देख रहा हूँ, मैं आपको जानता हूँ। और जब आपको ये बात समझ में आएगी कि यार बात तो सही है, दिया तो मैंने है, लेकिन आपको किसने दिया था, इस पर थोड़ा विचार करिए। इसी तरह से हम किसी को भोजन कराते हैं, हम किसी को कष्ट देते हैं, हम किसी को प्रेम करते हैं, वो हमने पाया कहाँ से? आप भोजन किसी को करा रहे हैं तो आप भोजन करा रहे हैं तो भोजन से उसकी क्षुधा मिट रही है, ध्यान रखिए, भोजन से उसकी भूख मिट रही है, आपसे भूख नहीं मिट रही है उसकी। आप वहाँ पर निमित्त हुए और आपको परमात्मा ने, धरती माता ने, अन्न ने श्रेय दे दिया कि वाह कितना अच्छा भोजन मिल रहा है, कितना अच्छा प्रसाद बना है। आप वास्तव में कुछ नहीं हैं, हम वास्तव में कुछ नहीं हैं। और इस बात को हम जैसे ही समझ जाते हैं कि अरे यार हाँ, मैं फल खिला रहा हूँ किसी को, लेकिन मैं फल नहीं हूँ, उसको मीठा लग रहा है, खट्टा लग रहा है, मैं मीठा भी नहीं हूँ, मैं खट्टा भी नहीं हूँ, मैं बीज का कोई अवयव हूँ, मैं बीज का कोई तंतु हूँ, मैं एक छोटी सी रस्सी हूँ जो हाथी को बांध रही है रस्सी, उसने वास्तव में हाथी उस रस्सी को तोड़ सकता है, लेकिन हाथी को बांधने वाली रस्सी को एक मर्यादा कहा गया है। उसी मर्यादा में परमात्मा ने हमको भेजकर हमसे कुछ काम कराने चालू कर दिए।
आज जिस मार्ग पर परमात्मा ने मुझे भेजा कि जाओ तुम रोज सैकड़ों लोगों को भोजन कराओगे, तुमको सैकड़ों लोगों के भोजन कराने का श्रेय मिलेगा, मुझे क्या निमित्त बना दिया परमात्मा ने। और मैं निमित्त बनकर यदि अहंकारी बन जाऊँ तो मैं निमित्त तो रहूँगा, लेकिन श्रेय भी मुझे मिलेगा, लेकिन एक चीज़ और मिल जाएगी कि ये व्यक्ति करता तो है लेकिन इसके अंदर वो समर्पण नहीं है, इसके अंदर अभी अहंकार भरा हुआ है। और जब हम अहंकार को स्वीकार कर लेते हैं और जब हम अहंकार में डूब जाते हैं तो फिर जो व्यक्ति हमको श्रेय और निमित्त देने वाला था वो श्रेय अहंकार का भी देगा और निमित्त भी आपको ही बनाएगा। ध्यान रखिए, अगर आपको उसने दानवीर बनाने का निमित्त बनाया है, श्रेय दिया है, तो फिर आपको जो है वो चोर और डाकू बनाने का भी निमित्त और श्रेय दोनों देगा, क्योंकि आप उससे जैसा चाहते हैं। प्रभु मेरे द्वारा कोई ऐसा काम ना हो कि मैं किसी का नुकसान करूं। प्रभु मुझे फूल बना देना, प्रभु मुझे पेड़ के पत्ते बना देना, प्रभु मुझे ऐसा पवित्र बना देना। देखिए, तुलसी की पूजा होती है, एक छोटा सा पौधा होता है, है ना, लेकिन वहीं विशाल बड़े बड़े वृक्षों की पूजा नहीं होती है, क्योंकि उनमें जो है वैसे गुण नहीं है, जबकि गुण तो सबके अंदर हैं। गुण, धर्म, पवित्रता सबके अंदर है। हर वनस्पति आप देखिए, कोई भी वनस्पति ऐसी नहीं है जिसके इस प्रकृति में ये बताए जाएं इसका लाभ नहीं है। हर वनस्पति के लाभ हैं। जिस वनस्पति का नुकसान भी है ना, उस वनस्पति के भी लाभ हैं। जो चोर दूसरों के घर में चोरी डकैती करता है ना, वो भी अपने घर में जा कर के अपनी माँ बहन बेटी के लिए, अपने बच्चों के लिए भोजन की व्यवस्था करता है, उनको प्रेम देता है। ऐसा नहीं कि उसके अंदर प्रेम नहीं, उसके अंदर भी प्रेम है, उसके अंदर भी पवित्रता है, लेकिन इसके बाद भी उसको लोग क्या कहते हैं, निर्दयी कहते हैं। एक जो कसाई व्यक्ति है, जो दिन रात मांस को जो है लोगों तक पहुंचा रहा है, वो भी अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता है, वो भी अपने पुत्रों से बहुत प्रेम करता है, वो भी अपनी माँ के प्रति बहुत प्रेम है उसका, लेकिन उसको परमात्मा ने एक ऐसे मार्ग में लिप्त कर दिया क्योंकि उसने चाहा नहीं। आप दलदल में तभी तक हैं जब तक आप निकलना नहीं चाह रहे हैं। आप दलदल से भी निकल सकते हैं, और अगर आप किसी कारणवश दलदल से नहीं निकल पा रहे हैं तो दलदल में ही आप प्रार्थना करिए परमात्मा को प्राप्त करने का, प्रभु अब यदि मेरी मृत्यु यहाँ पर भी है तो मैं किसी का बगैर नुकसान के ही मर जाना चाहता हूँ, और मैं आप में ही खो जाना चाहता हूँ, मैं आप में ही लीन हो जाना चाहता हूँ। और उस समय परमात्मा आपको एक ऐसी ऊर्जा प्रदान करते हैं कि आप कितने भी कष्ट में हों, लेकिन आप उस कष्ट से भी पथभ्रष्ट नहीं होंगे, क्योंकि कष्ट में आने के बाद में पथभ्रष्ट होने की संभावना होती है। क्योंकि कहते हैं कि मनुष्य परिस्थितियों का दास है और जो दास रहेगा वो उदास रहेगा। तो क्यों ना हम परिस्थितियों के दास बनने की बजाय, उदास रहने की बजाय, हम परिस्थितियों की बजाय परमात्मा के दास बने, उस परम पिता के दास बने। और परम पिता के जब हम दास बन जाएंगे, जैसे एक साधारण सा उदाहरण आप ले लीजिए कि आप सूर्य को अपना आदर्श मानते हैं, आपने सूर्य को अपना आदर्श मान लिया और जैसे ही आपने सूर्य को अपना आदर्श मान लिया, आप सूर्य के मार्ग पर चलने लग जाएंगे। और सूर्य के मार्ग पर चलने जब आप लगेंगे तो आप लोगों को चुभें भले ही, क्योंकि सूर्य तो तपन देता है ना, लेकिन सूर्य के बिना लोग जीवन की कल्पना नहीं कर सकते, ये सबको पता है। तो आप सूर्य की ऊष्मा सा, आप सूर्य की गर्मी सा चुभ सकते हैं, लेकिन आप उसकी रिक्वायरमेंट हैं, आप उसकी आवश्यकता हैं, और साधारण नहीं, बहुत बड़ी आवश्यकता है आप उसकी। आप उसके लिए भगवान हैं, आप उसके लिए जो भी आपके पास में शब्द हैं, गॉड हैं, है ना। तो ये समझ लीजिए कि हमको परमात्मा ने श्रेय लेने के लिए निमित्त बनाकर भेजा है। क्या हम ले पा रहे हैं, नहीं ले पा रहे, तय करें। आप सभी को नमन।
बोले भारत माता की जय। हमारा भारत देश योगियों से भरा पड़ा है। हमारे भारत देश में ही सारे संत तपस्वी ऋषि मुनि पैदा हुए हैं।